तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले Class 9 Civics का Chapter No.3 जिसका नाम है Electoral Politics इस Chapter में हम Elections के बारे में जानेंगे कि Elections क्या होते हैं, कैसे होते हैं और क्यों होते हैं तो चली जानते इस वीडियो में तो दोस्तों Chapter की सुरुवात होती है हर्याना से 1987 में हरयाना सेमली के इलेक्षन चल रहे थे, इस इलेक्षन में दो पार्टी आमने सामने खड़ी हुई पहरी थी Congress Party जो की पिछले 5 सालों से रूल करते हुए आ रही थी और दूसरी थी लोगदल, जिसके लीडर थे चोदरी देवी लाल जी इन्होंने Congress के opposition में खड़े होकर नया युद्ध किया जिसका मतलब होता है struggle for justice इसके अलावा न्होंने लोगों से promise किया कि अगर उनकी पार्टी इलेक्षन में जीतती है तो भी सारे किसानों की lawn माफ कर देंगे लोग Congress से परिसान थे और चोदरी देवी लाल जी के आइडिया से काफी जादा अट्रेक्टेड थे इसलिए जब voting हुई तब लोगों ने लोगदल को काफी जादा बोट किया In fact, हर्याना Assembly में जा 90 seats थी उसमें से 76 seats तो लोगदल और उसके alliance को मिलती है जिसमें से 60 seats तो आके लिए लोगदल की थी जिसकी बज़े सी लोगदल election जीत जाती है election जीतने के बाद चोदरी देवी लाल जी हरयाना के नए Chief Minister बनते है और Chief Minister बनने के बाद वे सारे किसानों के lawn माफ कर देते है लोगदल पार्टी अगले चार सालों तक रूल करती है लेकिन उसके बाद जब 1991 में जब फिर से election होते है तब लोगदल पार्टी हार जाती है और Congress जीत जाती है आखिरा में election की जरूत क्यों होती है किसी भी democracy में एक regular interval के साथ election होते है जैसे कि अगर हम अपनी इंडिया की बात करें तो इंडिया में हर एक 5 सालों में election होते है पूरी दुरिया में 100 से ज़्यादा country ऐसी है जहाँ पर representative को चुनने के लिए election होते है अब सवाल ये उठता है कि क्या बिना election की भी democracy हो सकती है of course हो सकती है अगर सारे लोग आप उसमें बैटकर मिल जूलकर कोई decision ले तो बिना election की भी कम चल सकता है लेकिन ये एक छोटी community के लिए ठीक है बड़ी community के लिए ये possible नहीं है क्योंकि अगर हम अपनी इंडिया की बात करें तो इंडिया में 140 करोड लोगों की जनसंग क्या है तो ऐसा तो हो नहीं सकता है कि 140 करोड लोग एक साथ बैटकर decision ले सकते पर एक चीज हो सकती है कि जिस सारे लोग अपने आप से ही कुछ लोगों को चुन ले जो उनके हसाब से उनके लिए सही रहेंगे decision लेने के लिए पर इसमें भी एक problem है कि बिना election के इतने सारे लोगों मैंसे अच्छे लीडर चुने कैसे और अगर चुन भी लिया तो क्या guarantee है कि वो आगे जाका जनता के हिसाब से काम करेंगी तो क्या हम उन्हें बाद में जाकर हटा सकते हैं पर इसके लिए हमें जरूरत होगी election की election की मदसी लोग अपनी पसंद का representative चुन सकते हैं और अगली election में उसे हटा भी सकते हैं ऐसी क्या चीज़े हैं जो election को democratic बनाती है फर्स्ट election को हम तब ही democratic कह सकते हैं जब हर एक बैक्ती के पास अपना एक vote हो और उस vote की एक value हो सेकिंड किसी भी country हैं free election होने चाहिए और लोगों के पास choice होनी चाहिए थर्ड है election regularly होने चाहिए हर कुछ सालो में फोर्थ है जिस candidate को लोगों ने vote दे कर choose किया है उसे ही elect किया जाना चाहिए फिप्थ है election free and fair manner में होने चाहिए जिससे लोग जिसे चाहें उसे vote दे सके बिना किसी डर के तो दोस्तों किसी country में इस सारे principle फॉलोंगे तभी election democratic होंगे otherwise नहीं होंगे now the next topic is is it good to have a political competition क्या political competition होना सही है चलिए देखते हैं अब आप खुदी सोचो कि अगर political parties की बीच में competition नहीं होगा तो election की कोई value ही नहीं रहेगी अगर गोडों की race में एक ही गोड़ा दोड़ेगा तो obvious सी बात है फस्ट भी वही आएगा इसलिए competition होना जरूरी है क्योंकि competition होगा तभी तो best का पता चलेगा लेकिन political competition होने से कई सारी नुकसान भी है political competition के चलते लोगों के बीच में division होता है इसके अलाबा parties एक दूसरी पर आरोफ लगाती है और कई सारी डेटी ट्रिक्स का इस्तमाल करती है election को जीतने के लिए इसकी बज़े से समाज और देश के अच्छी लोग जो बास्तमें लोगों के लिए अच्छा करना चाहते है वो इनी कारणों की बज़े से election में नहीं उतरते हमारे constitution makers को ये बाते पहले से पता थी फिर वी उन्होंने long time vision को ध्यान में रखकर free competition को ही choose किया उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उन्हें पता था कि आने वाले समय में यही विवस्ता बेथर काम करेगी पर आजकल के नेता लोगों की सेवा के लिए नहीं बनते हैं बलकि वे बड़ी से बड़ी कुर्सी और जाज़ ज़्यादा अधिकार पाने के लिए election लड़ते हैं तो इससे बचने के लिए political competition होना बहुत ही ज़ादा ज़रूरी है क्योंकि नेता जानते हैं कि उन्होंने अगर लोगों की इच्छा के निस्वार काम किया तब तो उनकी लोग प्रियता बढ़ेगी और अगले चुनाओं में उनकी जीत की संबाबना भी बढ़ेगी और अगर उन्होंने जन्ता के साबसे काम नहीं किया या पर जन्ता को असंतुष्ट किया तो वे अगला election नहीं जीत पाएंगी इस तरह यदि कोई political party के वल सत्ता में आने की इच्छा से ही आगे आई है तो अभी उसे मजबूरन जन्ता की सेवा करनी होगी नहीं तो लोग अगले election में उसकी party को छोड़कर किसी दूसरी party को बोड़ देकर उसे power में लाई है इस topic में हम पढ़ेंगे कि इंडिया में election किस type से होते है तो इंडिया में दो तरह के election होते है एक लोग सभा के लिए और दूसरे बिदान सभा के लिए लोग सभा के election central level पर होते है जिसकी मदद से प्राइम मिनिस्टर को चुना जाता है और बिदान सभा के election stage level पर होते है जिससे चीफ मिनिस्टर को चुना जाता है और ये दोनों ही election हर एक 5 सालों के अंतराल में होते है और इनी elections को हम general election बोलते है पर कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी constituency में back-end सी खाली हो जाती है किसी representative की death की बज़े से या पर उसने resign दे दिया इस बज़े से तो उसी back-end post के लिए constituency हैं फिर से election होता है किसी नए representative को चुनने के लिए इस election को by election बोलते हैं तो पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि आकर electoral constituency क्या होते है तो constituency का सीधा सा मतलब area से है जैसे कि लोग सभा election के लिए इंडिया को 543 constituency में divide करके रखा है और हर एक constituency के अंदर से एक एक representative को elect किया जाता है ऐसे करके पूरी इंडिया की 543 constituency से 543 representative elect होते हैं जैने हम member of parliament यानि की MP कहते हैं और इन सारी constituency में population label लगबग बराबर रहता है similarly जो बदान सभा के election होते हैं के लिए states को अलगलग constituency में बाटा गया है और इन constituency से जो representative elect होकर आय होते हैं उन्हें member of legislative assembly कहते हैं यान की MLA कहते हैं इसके अलाबा जो local election भी होते हैं जैसे की पंचियात और नगरपालका के तो उनमें भी यही तरीका अपनाया जाता है जिसमें बिलेज और city को अलगलग ward में बाट दिया जाता है और प्रतिक बाट के लिए एक एक member elect होता है तो दोस्तो जो हमारे constitution makers थे उन्होंने reserved constituency का system मनाया मतलब जो समाज के beaker section के लोग हैं जैसे की SC और ST category के लोग उनके लिए seats मतलब अगर कोई constituency SC candidate के लिए reserve के गई है तो उस constituency से केबल SC category का candidate election लड सकता है और अगर कोई constituency ST candidate के लिए reserve की गई है तो वहां से केबल ST category का candidate election में खड़ा हो सकता है तो जी जो reserve constituency का system है उसे हमारे constitution makers ने इसलिए include किया ताकि जो पिछड़े लोग हैं वो आगे आ पाएं और वो भी election लड़ पाएं क्योंकि ऐसे लोगों के पास नहीं resources होती हैं और नहीं education होती हैं और नहीं इनका किसी से contact होता है तो ऐसे में इनका जीतना तो लगबग impossible हो जाता है तो इसके लिए reserve constituency का system introduced किया गया ताकि powerful लोग ही हमेज़ा election ना जीतते रहें because section के लोगों कोई बराबर मौका मिले election जीतने का तो अब हम बात करते हैं कि कितने कितने seat रिजर्ब की गई है SC और ST category के candidates के लिए तो 2012 की report के अनुसार लोग सभा के लिए 84 seats SC category के लिए रिजर्ब की गई है उनमें women's के लिए भी बंतर सीट रिजर्ब की गई है ताकि women's को भी मौका मिल सके election लडने का Now the next topic is voter list तो दोस्तों अभी तक हमने ये जाना कि हर एक constituency में representative को elect करने के लिए election होते हैं पर अब पता कैसे चलेगा कि उस constituency से vote कौन डाल सकते हैं और कौन बोट नहीं डाल सकते हैं तो इसके लिए हमारी government particular constituency के लिए एक voter list जारी करती है जिसे हम officially electoral role कहते हैं इस voter list में उन सारे लोगों के नाम होते हैं जो आने बाले election में बोट डाल सकते हैं हमारी इंडिया के अंदर universal adult franchise ही है जिसके मताबित हर एक बेक्ती के पास अधिकार है बोट डालने का बसरते उसकी उमर 18 या उससे जादा होनी चाहिए कुछी लोग बोट नहीं डाल सकते हैं जैसे कि जो criminal होते हैं और जो unsound mind के लोग होते हैं वो बोट नहीं डाल सकते हैं कि सारे लोग बोट डाल सकते हैं जैसे ही कोई बच्चा 18 साल का हो जाता है तो उसका नाम बोटर लिस्ट में add कर दिया जाता है और किसी कारण बस किसी की death हो जाती है तो उसका नाम बोटर लिस्ट से आटा दिया जाता है यह update voter list के अंदर हर 5 सालों में होता है election से पहले इसके अलाबा government एक card issue करती है जिसे election photo identity card यानि की epic बोलते है बट इसको हम simple भासा में voter ID भी बोलते है यह card उन लोगों को issue कराया जाता है जिनका नाम voter list में होता है और जब भी कोई vote डालने जाता है तब इस card को वो अपने साथ ले जाता है as a proof nomination of candidate इसका मतलब होता है कि अगर किसी को election में खड़ा होना है तो वो कैसे participate करेगा चली देखते हैं तो होता क्या है कि अगर किसी की age 18 साल है तो वो cable board डाल सकता है election नहीं लड़ सकता है अगर किसी को election लड़ना है तो उसके लिए उसकी minimum age 25 year होनी चाहिए तब ही वो election में as a representative खड़ा हो सकता है आप अपनी खुद की party बना कर election में खड़े हो सकते हो या फिर अगर आपको किसी बड़ी party का ticket मिल जाता है तो आप उस party के भियाप में election लड़ सकते हो election लडने के लिए candidate को एक nomination form भरना होता है जिसमें candidate को अपनी सारी जानकारी भरनी होती है इसके साथ साथ उसको कुछ specific amount भी pay करनी पड़ती है as a security deposit Supreme Court ने कुछ चीज़े compulsory कर दी है जैसे कि जो भी candidate election लड़ेगा उसको अपने बारे हैं बहुत सी चीज़े disclose करनी पड़ेगी जैसे कि उसकी education qualification क्या है उसके पास property कितनी है उसके उबर कोई criminal case pending तो नहीं है इन सब चीज़ों को verify किया जाता है और candidate की जे सारी जानकारी लोग के बीचों open कर दी जाती ताकि voters को पता रहे कि वो किस type के candidate को vote दे रहे है अब दोस्तों ऐसा तो हो नहीं सकता कि election हो और कोई party और candidate अपना परचार परसार ना करे जैसा कि आप इन pictures में देख सकते हो कि कई सारी party really करती है public meeting करती है interview होते हैं television पर advertisement होते हैं ये क्यों होते हैं ताकि representative या candidate अपने बारे में जन्ता को बता सके और discussion कर सके लोगों से इसके लिए election commission दो अपतों का time देता है इन दो अपतों में candidate लोगों से कई सारे बादे करते हैं और कई सारे ऐसे हैसूस पर focus करते हैं जिनसे उनको जादा vote मिल सकते हैं election को जीतने के लिए पहले भी बहुत सारे लोगों ने कई सारे स्लोगन दिये थे जैसे कि 1971 लोगसभा election के लिए इंद्रा गांदी ने एक स्लोगन दिया था गरीबी हटाओ ऐसे 1971 में भारतिय जन्ता पार्टी ने एक स्लोगन दिया safe democracy का 1977 बेंगल assembly election में left front ले लेंड फोर्ट टिलर का स्लोगन दिया और 1983 आंद्र प्रदिश assembly election में तेलगो दिसम पार्टी के लेडर एंटी रामा राव ने एक स्लोगन दिया था जो कि था protect the self respect of तेलगोस तो ये को successful स्लोगन थे जो कि इस्तमाल किये गए थे election के time पर अब दोस्तों हम बात करते हैं सी क्या चीज़े हैं जो political party और candidate अपने election campaign के द्वारन इस्तमाल नहीं कर सकते तो पहली चीज़ है कि कोई भी candidate या party किसी भी voter को डरा धमका कर और पैसे देकर मजबूर नहीं कर सकती बोट डालने के लिए सेकेंड है कि कोई भी party और candidate religion और कास्ट का इस्तमाल करके बोट नहीं मांग सकते थर्ड है कि कोई भी candidate और political party अपनी हिच्छा से कितने भी पैसे खर्च नहीं कर सकती election campaign के लिए लोग सभा election में कोई भी candidate और party एक constituency के लिए केबल 25 लाग ही खर्च कर सकती है उससे ज़्यादा नहीं और अगर बात करें बिदान सभा election की तो उसमें एक constituency के लिए केबल 10 लाग रोपे ही खर्च कर सकती है अगर कोई party या candidate इससे ज़्यादा खर्च करता है तो call to selection को reject भी कर सकता है फूर्थ है कि कोई भी political party और candidate अपने निजी प्रचार प्रसार के लिए government vehicles और officials का इस्तमाल नहीं कर सकती फिप्त है कि कोई भी party और candidate कोई भी place और बरसे पर election propaganda spread नहीं कर सकते है जब election announce हो गए है तो उसके बात से कोई भी minister कोई भी नया project नहीं ले सकते है polling and counting of votes finally ये सारी process के बाद बो दिन आता है जिस दिन सारी लोग vote करने जाते हैं इस दिन को voting day बोलते हैं तो जिस भी person का नप voter list में होता है वो अपने नजदी की polling booth में बोट डालने जाता है polling booth basically एक जगह होती है जहां पर बोट डाले जाते हैं तो जैसे ही कोई बेक्ती polling booth में entry करता है तो सबसे पहले जो election offices होते हैं वो इस बेक्ती का identification करते हैं उसकी बाद उसकी finger पर mark लगाया जाता है देन उससे बोला जाता है बोट डालने को सभी candidate polling booth के अंदर अपने अपने बरोसेवन एजेंट बठा देते जिसी बेर देख सके कि चुना और ठीक डंक से हो रहा है या नहीं पहले के time पर जो लोग बोट डालने आते थे तो उनको एक paper दिया जाता था जिसमें सारे candidate के नाम और party symbol बने रहते थे तो बोटर को जिस भी candidate को बोट देना होता था तो वो उसके सामने seal लगा कर एक पेटी में डाल देता था पर इसमें एक समस्या आती थी कि जो कम पड़े लेके लोग होते थे वो कुछ इस तरीके की seal लगा देते थे अब यही समझना मुश्किल हो जाता था कि बोटर ने बोट किसको दिया है उपरवाले को की नीचे वाले को और कई बार तो ऐसा भी होता था कि बोटर एकी पेपर पर चारचाच seal लगा देता था तो ऐसे में उन बोटों को बाद में जाकर निरस्ग करना पड़ता था पर आब ऐसा नहीं होता है क्योंकि आज के टाइम पर इंडिया में election के लिए EBM machine का इस्तमाल किया जाता है यानि कि electronic voting machine का इस machine पर सारे candidates के नाम और party symbol बने हुए होते हैं तो अब जिस भी voter को जिस भी candidate को vote करना होता तो उसी बस उसके सामने वाला बटन दबाना होता है similarly इसी process से सारे लोग vote करते हैं अब जैसे ये voting complete हो जाती है तो इन सारे EBM को seal करके एक सुरक्षे जगह पर रख दिया जाता है कुछ दुनों के बाद एक fix date पर इन सारे EBM को खोला जाता है और किस candidate को कितने vote मिले हैं इसके लिए counting सुरू होती है और जब counting चल रही होती है तो वहाँ पर भी candidate की agent रहते हैं ये चेक करने के लिए कि counting साइड अंक से हो रही है या नहीं हो रही है जब counting complete हो जाती है तो election के result आते हैं और जिस भी candidate को ज़्यादा vote मिलते हैं वो election जीत जाता है ऐसी क्या चीज़े हैं जो इंडिया की election को democratic बनाती हैं पहली चीज़ तो यही है कि जो हमारी इंडिया है उसके अंदर जो election होते हैं उसे एक independent body conduct कराती है जो कि ये election commission of India इंडिया की election commission को बहुत power दी गई है election commission अपना decision खुद ले सकती है उन्हें किसी को भी जवाब नहीं देना होता है और अगर कोई candidate और party को election commission का decision अच्छा नहीं लगता है तो अभी कोई कुछ नहीं कर सकता इंडिया की election commission को जतनी power मिली है साइधी किसी देश की election commission को इतनी power मिली होगी इंडिया में क्या दिखने को मिलता है कि जो इंडिया की लोग है वो बहुत ही ज़ादा participate करते है election के अंदे अगर हम इंडिया की voters turn out figure की बात करें मतलब जितने लोग vote कर सकते हैं उनमें से कितने लोग actually में vote करने आये हैं तो हमारे इंडिया में ये percentage बड़ी रहा है कम नहीं हो रहा है वहीं जो other European countries है उनमें ये देखने को मिला है कि उनका voting graph नीचे जा रहा है अगर हम particular इंडिया की बात करें तो इंडिया में ऐसी लोग ज़ादा vote करने आते हैं जो गरीब होते हैं और जो कम पड़े लिखे होते हैं वहीं जो rich लोग होते हैं वो थोड़ा कम participate करते हैं election में मगर करते हैं बट अगर overall देखा जाए तो इंडिया की most of the population election के time पर vote करने जाती है और यही चीज़ हो करती है कि लोग election के परती कितने ज़्यादा interested है क्योंकि उन्हें पता है कि उनके vote की value है अगर उन्होंने vote डाला है तो उनका vote birth नहीं जाएगा ऐसा लोग मानते हैं और यही चीज़ हमारे election को और भी ज़्यादा democratic बनाती है एक और चीज़े जो हमारे elections को democratic बनाती है वो है कि जो election के result आते हैं उससे सारी country accept करती है चाहे वो opposition party हो और चाहे वो आम नागरिफ हो तो यह सारी चीज़े हमारे इंडिया के elections को democratic बनाती है challenges to free and fair election तो यहां तक हमने जितना भी पढ़ा है उससे हमें यह पता चलता है कि इंडिया में जो election होते हैं वो free and fair manner में होते हैं तो क्या बास्ता में हमारे election free and fair manner में होते हैं बट कोई भी चीज़ 100% perfect नहीं हो सकती थोड़ी बहुत कमिया तो जरूर होती है ऐसे हमारे elections के अंदर भी कुछ कमिया है तो चलिए उनको एके करके discuss करते हैं तो first problem है कि जिस भी candidate के पास जादा पैसे होते हैं उससे थोड़ा जादा advantage रहता है election जीतने का मैं यह नहीं कहा रहा हूँ कि वो election जीती ही जाएगा election other candidates भी जीत सकते बद थोड़ा advantage जादा रहता है जिसके पास पैसे जादा रहते हैं second है जादर political party ऐसे लोगों को ticket अलोट करती हैं जिनका criminal background रहता है third है कि कई सारी political parties के अंदर ऐसा देखने को मिलता है जिसमें एक ही परिबार के member rule करते हुए आ रहे होते हैं एक तरप से सब को ticket मिले हुए होते हैं fourth है इंडिया के अंदर जितनी भी political parties हैं उनकी ideology और काम करने का तरीका लगवक एक ही जैसा है किसी भी party में कोई भी major difference नहीं है तो ऐसी में लोगों के पास actual में कोई choice नहीं होती है last है कि जो छोटी parties होती हैं और जो independent candidates होते हैं उन्हें बड़ी parties उपर नहीं आने देती हैं जिसकी बज़े से छोटी parties और independent candidates को मौका नहीं मिल पाता है तो ये को challenges हैं जो की free and fair election में देखने को मिलते हैं तो दोस्तों इन challenges को देखकर आप लोग ये मत समझना कि इंडिया के election सही नहीं है मानते हैं थोड़ी बहुत कमिया है पर इसका मतलब ये नहीं है कि इंडिया के election डेमोकरेटिक ही ना रही और बैसे भी अगर हम compare करें other countries से तो हमें पता चलता है कि हमारे election औरों के comparison में बहुत अच्छे हैं I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और चाहो तो आप इस चैल को सबस्क्राइब भी कर सकते हो ऐसी class 9 की वीडियो आगे देखने तब तक के लिए take care मिलते हैं next video